नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस दैनिक क्विज में देखेंगे कौन कौन से प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो लेक्चर को शुरू करने से पहले आपके लिए इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आपको UPSC से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उस फॉर्म को भर दीजिए। BYJU'S Exam Prep IAS की तरफ से आपके पास कॉल आ जाएगा, जहां पर आप one to one counselling session में आपके जो भी डाउट्स हैं वो आप क्लियर कर सकते हो। सबसे पहला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन से कथन सत्य हैं? वायु शक्ति अभ्यास एक त्रिवार्षिक अभ्यास है जिसका उद्देश्य यहां पर भारतीय वायुसेना की क्षमता का प्रदर्शन करना, विमान, हेलीकॉप्टर परिवहन और मानव रहित विमानों की जो भागीदारी होती है उसको देखना। भारत और ब्रिटेन के बीच संयुक्त अभ्यास को गरुड़ कहा जाता है। देखिए, आपको पता है कि UPSC में जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइज होती है इस पे पहले भी प्रश्न पूछे गए और एकदम सिंपल और स्टैटिक प्रश्न आते हैं, तो आपको मिलिट्री एक्सरसाइज के बेसिक कॉन्सेप्ट को जरूर याद रखना है। वीडियो को पॉज करके इसको करने का प्रयास करिए। ये देखिए, इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है, एक्सरसाइज वायु शक्ति का 2024 का संस्करण स्टार्ट हो रहा है। 120 एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट यहां पर अपना प्रदर्शन दिखाएंगे। अब जैसे ही हम लोग वायु शक्ति की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए इंडियन एयरफोर्स का ये एक्सरसाइज होती है। यहां पर जितने भी फाइटर प्लेन्स होते हैं, जो मालवाहक प्लेन्स हैं जिसमें हथियार, टैंक्स एक जगह से दूसरे स्थान पर पहुंचाना, मानव रहित यानी कि अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स होते हैं, इन सबका कंबाइंड रूप से एक एक्सरसाइज करी जाती है, तो उसको हम लोग वायु शक्ति के नाम से जानते हैं। तो यहां पर पहला वाला स्टेटमेंट एकदम सही हो जाएगा। जब हम गरुड़ की बात करते हैं तो यहां पर ब्रिटेन नहीं आता, यहां पर क्या आता है, फ्रांस। एक फैक्ट यहां पर और ध्यान रखिएगा, जब हम लोग गरुड़ शक्ति की बात करते हैं, एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है गरुड़, दूसरी एक्सरसाइज है जिसका इसी से मिलता जुलता का नाम है गरुड़ शक्ति, वो हमारी इंडोनेशिया और इंडिया के बीच में होती है। तो दोनों ही में कंफ्यूज आपको नहीं होना है। तो बेस्ट ऑप्शन यहां पर हो जाएगा ए, केवल एक। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन से कथन सत्य हैं? डॉक्टर के के मोहम्मद कोया समुद्री ककड़ी संरक्षण रिजर्व दुनिया का पहला समुद्री ककड़ी संरक्षण क्षेत्र है। पिट्टी पक्षी अभ्यारण्य पिट्टी द्वीप पर स्थित अंडमान निकोबार द्वीप समूह का एक हिस्सा है। वीडियो को पॉज करके इसको लगाने का प्रयास करिए। अब देखिए, इकोनॉमिक टाइम्स में पर्यावरण यानी कि जीएस के थर्ड पेपर का आर्टिकल है। यहां पर केंद्र सरकार का फोकस है कि हमें लक्षद्वीप को प्रमोट करना है। आपको पता है हमारे प्रधानमंत्री की लक्षद्वीप में यात्रा भी हुई थी, जिसके बाद पूरा मालदीव का एक प्रकरण स्टार्ट हो गया था। यहां पर हमें इसको प्रमोट भी करना है टूरिज्म में, हर चीज में, बट यहां पर सरकार के द्वारा बोला गया है कि हमें ओवर क्राउडिंग का भी ध्यान रखना है, जिससे कि जो भी पॉल्यूशन वगैरह है ना उसको हम नियंत्रण कर सकें। हमें केवल रेवेन्यू नहीं जनरेट करना है, हमें प्रकृति के साथ साथ विकास को तवज्जो देनी है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा।
अब यहां से जुड़े हुए कुछ प्रश्न इसको देखते हैं। जब भी हम लोग ककड़ी संरक्षण की बात करते हैं, समुद्री ककड़ी के बारे में, सी ककम्बर की बात करते हैं, तो यहां पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, आपको पता होना चाहिए। समुद्री ककड़ी की खास बात यह होती है कि जब इसका चयापचय होता है तो इसके चयापचय के होने के बाद कैल्शियम कार्बोनेट निकलता है। ये हमारे जो प्रवाल होते हैं इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्लस इसको खाने में भी उपयोग करते हैं, कई सारी पारंपरिक चिकित्सा में भी उपयोग करते हैं। तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट पहला फैक्ट एकदम सही है, जो के के मोहम्मद समुद्री ककड़ी संरक्षण, ये दुनिया का पहला समुद्री ककड़ी संरक्षण क्षेत्र है। पिट्टी पक्षी अभ्यारण्य ये अंडमान में नहीं है, ये कहां पर आपको देखने को मिलेगा? लक्षद्वीप में, ठीक है। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, तो हमारा बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन से कथन सत्य हैं? Goal going online as leaders को डिजिटल मोड के माध्यम से आदिवासी युवाओं का मार्गदर्शन करने के लिए डिजाइन किया गया है। यह फेसबुक और जनजाति मामलों के मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है। अब देखिए, इसको पॉज करके इसका, इसको लगाने का प्रयास करिए। पीआईबी का आर्टिकल है, सामाजिक न्याय से आप इसको जोड़ सकते हो। आदि महोत्सव स्टार्ट हुआ है। अब यहां पर जब भी हम लोग आदि महोत्सव की बात करते हैं तो यहां पर आपको पता होना चाहिए, जो भी हमारे जनजाति समुदाय होती हैं, इनकी कला, इनका खानपान, इनकी संस्कृति, इनकी विभिन्न विभिन्न कलाएं जो भी होती हैं, इनको यहां पर प्रदर्शित करा जाता है, इनको प्रमोट किया जाता है। उसी से इसका नाम पड़ा है आदि महोत्सव। अब ये तो बात आपके समझ में आ गई। जो गोल इनिशिएटिव है ये फेसबुक और जनजाति मंत्रालय के द्वारा स्टार्ट करा गया है। जो भी हमारे जनजाति युवा हैं, जो महिलाएं हैं, उनको यहां पर एक मेंटरशिप दी जाएगी। किस तरीके की मेंटरशिप का मतलब होगा, गाइडेंस दिया जाएगा। यदि कोई अपना उद्यम स्टार्ट करना चाहता है, उनके संचार कौशल को कैसे हम इंप्रूव कर सकते हैं, इन सारे विषयों पर उनको यहां पर मेंटरशिप एक गाइडेंस प्रोग्राम है जिसका नाम है गोल। तो यहां पर दोनों ही स्टेटमेंट सही है, तो हमारा बेस्ट ऑप्शन है सी। फोर्थ, पनामा विल्ट रोग कौन सी फसल से ये संक्रमित होती है? इस रोग से बहुत ही स्टैटिक प्रश्न है, ऐसे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसको मैं चाहता हूं सभी लोग लगाएं। अब पीआईबी का आर्टिकल है, आपको पता है एपीडा संस्था के बारे में, इन्होंने बनाना के एक्सपोर्ट को इंडिया के माध्यम से मॉस्को, रशिया यहां पर स्टार्ट कर दिया है, जिससे कि हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा, जो हमारी विदेशी मुद्रा भंडार है वो बढ़ेगा। तो ये तो सिंपल सा एक आर्टिकल था, बट इससे हमारे लिए जो बनाना, जो केला फसल है वो इंपॉर्टेंट होती है। तो पनामा विल्ट रोग जो है, अभी तक आपको अंदाजा हो गया होगा ये किसका रोग होता है, ये होता है केले का रोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट। 2022 की प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न है, फसलों में से कौन सा मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड दोनों का सबसे महत्वपूर्ण मानव जनित यानी एंथ्रोपोजेनिक स्रोत है, सोर्स है। ये आपके सामने ऑप्शंस है। अब जैसे ही आप ये ऑप्शंस देखोगे तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि मीथेन की जहां पर बात हो रही है वो कौन सी ऐसी फसल है जिसकी खेती में मीथेन का उत्सर्जन होता है। तो इसका बेस्ट ऑप्शन जो है वो है बी, चावल। मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड दोनों का ही यहां पर उत्सर्जन होता है, तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है।
अब देखिए, आज के तथ्य में हम लोग बात करेंगे लिग्नोसैट के बारे में। आपको एक फिगर दिखाई दे रहा है, इसमें एक सैटेलाइट है, बंद सा सैटेलाइट है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये एक वुड से बना है, ठीक है। अब ये जो लकड़ी का उपग्रह है जिसका नाम है लिग्नोसैट, तो पहला फैक्ट आपको पता हो जाना चाहिए कि जापान और अमेरिका के माध्यम से इसको बनाया गया, दोनों संयुक्त रूप से इसको बना रहा है। बेसिकली इसको बनाने के पीछे का कारण क्या है कि जब भी कोई भी उपग्रह वापस से हमारे एटमॉस्फेयर में दाखिल होता है तो हम उसको नष्ट करने का प्रयास करते हैं, उसको खत्म करने का, तो एल्युमिनियम का उपयोग करते हैं। एल्युमिनियम जलने के बाद बहुत टिनी पार्टिकल्स में टूटता है, छोटे-छोटे कणों में, जो हमारी ओजोन परत को भी नुकसान पहुंचाता है। प्लस एक जिसको बोलते हैं ना कि स्पेस डेब्री, जो समुद्र का कचरा होता है, उसमें भी ये योगदान देता है। तो हम एक ऐसा बायोडिग्रेडेबल सैटेलाइट बनाना चाह रहे हैं जिसमें से क्या होगा, ये एक पायलट प्रोजेक्ट की तरह लॉन्च करा जाएगा। जब वापस ये एटमॉस्फेयर में री एंट्री करेगा तो इसके जलने के बाद कोई भी इसका बाई प्रोडक्ट बचेगा नहीं, पूरी तरीके से नष्ट हो जाएगा। तो ये हम एक प्रोजेक्ट के तौर पर लॉन्च कर रहे हैं। अगर ये सक्सेसफुल रहता है लिग, जो लिग्नोसैट है, तो उसके बाद हम लोग सैटेलाइट बनाने के लिए जो उपकरण का, जो पदार्थ का उपयोग करते हैं, उसमें हम इस लकड़ी का उपयोग कर सकते हैं। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो ये याद रखिएगा लिग्नोसैट है क्या, ठीक है। चलिए आज आपसे दो प्रश्न पूछता हूं। एक है नोमैडिक एलिफेंट और दूसरा है एक्वेरिन। ये दोनों ही एक्सरसाइज हैं, आपको बताना है किन दो देशों के बीच में ये दोनों एक्सरसाइज होती हैं। तो आज के Daily Quiz में इतना ही रखते हैं। मैं आशा करता हूं आज का Daily Quiz आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको आज का सेशन। आपसे मुलाकात होगी Daily Quiz के अगले सत्र में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।